दिनांक 29 जून 2020 को केंद्र सरकार के द्वारा अनलॉक टू को लेकर के गाइडलाइंस जारी की गई थी, जिसमें ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के संदर्भ में कुछ बातें लिखी गई हैं कि दिनांक 15 अप्रैल 2020 से केंद्र सरकार और राज्य सरकार के ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस ओपन हो सकते हैं और इसके लिए प्रॉपर गाइडलाइंस डीओपीटी यानी कि department of personnel and training के द्वारा जारी की जाएगी। और इसी के आधार पर दिनांक 30 जून 2020 को उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा भी गाइडलाइंस जारी कर दी गई थी और यहाँ पर भी पहले नंबर पॉइंट में आप देख सकते हैं, केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार के प्रशिक्षण संस्थान 15 जुलाई 2020 से कार्य करना प्रारंभ करेंगे, जिसके लिए कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग डीओपीटी द्वारा एसओपी पृथक से जारी की जाएगी। अब सबसे बड़ा सवाल अभ्यर्थियों के मन में ये बना हुआ है कि यहाँ पर जो प्रशिक्षण संस्थान लिखे गए हैं, क्या यह बीएड और बीटीसी के कॉलेज हैं? क्या 15 जुलाई से बीएड और बीटीसी के कॉलेज ओपन होने जा रहे हैं? इन्हीं सब मुद्दों को मैं कवर करूंगा। साथ ही परीक्षा को लेकर के वर्तमान स्थिति क्या है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो इन सभी मुद्दों से यदि आप प्रभावित हो रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि यहाँ पर जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस की बात की गई है, ये बीएड और बीटीसी कॉलेज के बारे में बात नहीं की जा रही है। आप पहले पॉइंट के पहले लाइन में देख सकते हैं कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जितने भी हैं वह 31 जुलाई 2020 तक के लिए बंद रखे गए हैं। यहाँ पर जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस की बात हो रही है वह केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा जो अलग से ट्रेनिंग दिलाई जाती है कर्मचारियों को, जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के कर्मचारी होते हैं, उनके ट्रेनिंग की बात की जा रही है। और यहाँ पर जो department of personnel and training है, ये एक तरीके से उनके लिए ट्रेनिंग और वेलफेयर के स्कीम तैयार करता है और उन्हीं के तहत इसके बारे में बात की गई है। ये बीटीसी और बीएड कॉलेज के बारे में बात नहीं हो रही है। ये सिर्फ और सिर्फ जैसे कि मान लीजिए अगर केंद्र सरकार की रेलवे की डिपार्टमेंट है और उसके लिए जो ट्रेनिंग पोस्टपोन्ड हो गई थी, जैसे ड्राइवर की या फिर कुछ भी ऐसे टेक्निकल पोस्ट के लिए, तो वो ट्रेनिंग अब 15 जुलाई से प्रारंभ की जा सकती है, इसके बारे में सूचना दी गई है। और पहले लाइन में आप स्पष्ट देख सकते हैं कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस जो भी होंगे, चाहे किसी से भी संबंधित हो, बीएड, बीटीसी या फिर ग्रेजुएशन, पीजी या फिर पीएचडी, सभी बंद रहेंगे 31 जुलाई 2020 तक। जैसा कि पहले रिपोर्ट जो आई थी यूजीसी की या फिर जो केंद्र उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा न्यूज आर्टिकल के माध्यम से सूचना भी दी गई थी, वह सिर्फ यूनिवर्सिटीज़ की परीक्षाओं को लेकर के जारी की गई थी। इसके अलावा जो इसके अलावा जो कोर्सेज होते हैं, जैसे कि बीएड हो गए, एलएलबी हो गए, इसके अलावा जो प्रोफेशनल कोर्स होते हैं उनके बारे में ना तो उत्तर प्रदेश शासन के द्वारा और ना ही यूजीसी के रिपोर्ट में कुछ बातें लिखी गई थी। इसी को लेकर के अब अभ्यर्थी अपनी मांग भी तेज कर दिए हैं। यहाँ पर एक आर्टिकल आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि बीएड अभ्यर्थी भी अब ये मांग करने लगे हैं कि उनके साथ अन्याय क्यों हो रहा है, क्योंकि डीएलएड की परीक्षाओं को लेकर के जैसा कि पीएनपी के द्वारा पहले ये वक्तव्य दिया गया था कि डीएलएड में प्रमोशन का प्रावधान नहीं है, तो इससे पहले आप कभी देखे होंगे कि यूजीसी के अंतर्गत जो भी यूनिवर्सिटीज आती हैं इसके पहले कब उनको प्रमोट किया गया था। तो किसी भी प्रशिक्षण में या फिर किसी भी कोर्स में प्रमोट का प्रावधान नहीं होता है, लेकिन स्थिति कुछ ऐसी है जिसको देखते हुए अभ्यर्थियों को प्रमोट करना पड़ रहा है। तो निश्चित तौर पर शासन को या फिर यूजीसी को इन सभी अभ्यर्थियों को भी कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि कोरोना की वजह से ये भी पूरी तरीके से प्रभावित हो रहे हैं और अगर इनको प्रमोट नहीं किया जाता है तो निश्चित तौर पर इनका भी सत्र प्रभावित होने वाला है। साथ ही मैं विशेष रूप से यहाँ पर यह भी टिप्पणी करना चाहूँगा कि प्रमोट करने से जहाँ एक तरफ सत्र नियमित हो रहा है, उससे सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित होंगे ऐसे अभ्यर्थी जिनकी बैक लगी होगी, जो कि पिछले सत्र में बैक लगी होगी और इस सत्र में अपना back paper क्लियर करने के लिए परीक्षा में सम्मिलित होने जा रहे होंगे। तो उनके लिए भी एक ठोस रणनीति होनी चाहिए कि उनको भी कैसे प्रमोट किया जा सकता है, क्योंकि अगर उनकी परीक्षाएँ नहीं होती हैं और प्रमोट सिर्फ वर्तमान शैक्षिक सत्र को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है तो उनको और भी ज़्यादा इंतजार किया जा करना पड़ सकता है अपने बैक पेपर को क्लियर करने के संदर्भ में। तो निश्चित तौर पर एक ठोस रणनीति के साथ उत्तर प्रदेश शासन को इन सभी बातों को पब्लिक डोमेन में रखना चाहिए कि क्या कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए जा रहे हैं और साथ ही साथ बैक पेपर वालों के लिए भी एक तगड़ी रणनीति होनी चाहिए कि उनको किस प्रकार से ट्रीट किया जाएगा। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।